नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Digital Gulab Guru चैनल पर। दोस्तों, अगर आपके पास एक पहचान पत्र है यानी voter id card है और आपको नहीं पता है कि आपके voter id card के साथ कौन सा mobile number लिंक है या फिर लिंक है भी या नहीं, तो आप इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा। इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ कि केवल आप अपने मोबाइल फ़ोन से ही ये पता लगा सकते हैं, ये देख सकते हैं कि आपके वोटर कार्ड के साथ कोई mobile number लिंक है कि नहीं, और अगर लिंक होगा तो वो mobile number आप वहां पर देख भी सकते हैं, पता भी लगा सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Digital Gulab Guru चैनल पर। विडियो पसंद आएगा तो LIKE SHARE SUBSCRIBE कर दीजिएगा। इसके लिए दोस्तों आपको अपने मोबाइल फ़ोन में गूगल ओपन कर लेना है। गूगल के अंदर आपको लिखना है वोटर्स पोर्टल। जैसे ही आप वोटर्स पोर्टल लिख करके सर्च करेंगे, पहली वेबसाइट मिलेगी आपको, इसी वेबसाइट पर क्लिक करना है। इसके बाद जो है आप वोटर्स सर्विस पोर्टल पर आ जाओगे। अब अगर आप इस वेबसाइट पर पहली बार आए हैं तो आपको यहाँ पर साइन अप पर क्लिक करना है और यहाँ पर अपना mobile number डाल करके, ईमेल आईडी डाल करके, ये कैप्चा नीचे डाल करके कंटिन्यू पर क्लिक करके अपना साइन अप कर लेना है। यहाँ पर रजिस्ट्रेशन कर लेना है। जैसे ही आप कंटिन्यू करेंगे तो आप अपना नाम और पासवर्ड डाल करके यहाँ पर साइन अप कर सकते हैं। वैसे इस पर रजिस्ट्रेशन कैसे करते हैं यानी साइन अप कैसे करते हैं, ऑलरेडी मैंने वीडियो बनाया है। अगर आपको यहाँ पर साइन अप करने में दिक्कत आ रही है तो आप उस वीडियो को देख लीजिएगा, ऊपर आई बटन में वीडियो मिल जाएगा या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। वैसे साइन अप करना बहुत आसान है। साइन अप करने के बाद अब आपको यहाँ पर जो है लॉगिन पर क्लिक करना है। लॉगिन पर जैसे ही आप क्लिक करोगे तो जिस भी mobile number से आपने यहाँ पर अपना अकाउंट बनाया है, रजिस्ट्रेशन किया है, वो mobile number यहाँ पर डालेंगे। जो आपने पासवर्ड बनाया है वो पासवर्ड यहाँ पर डालेंगे। कैप्चा जो दिखाई दे रहा है नीचे डालेंगे और रिक्वेस्ट ओटीपी पर क्लिक करेंगे। सारी चीजें भरने के बाद रिक्वेस्ट ओटीपी पर क्लिक करिए। इसके बाद जो आप mobile number डालेंगे उस पर एक ओटीपी आएगा। ओटीपी आपको इसके अंदर डालना होगा। ओटीपी डालने के बाद आपको वेरीफाई एंड लॉगिन पर क्लिक करना है। इसके बाद जो है आप इस पोर्टल पर लॉगिन हो जाओगे, आपका नाम यहाँ पर दिखाई देगा। अब यहाँ पर आपको जो है इसी होम पेज पर ई इपिक डाउनलोड करके एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो आपको क्या काम करना है, इसी पर क्लिक करना है, ई इपिक डाउनलोड। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलते हैं। पहला है ई इपिक नंबर से, और अगर आपके पास जो है इपिक नंबर नहीं है तो दूसरा है फ्रॉम रेफरेंस नंबर से। इपिक का मतलब होता है वोटर कार्ड का नंबर, यानी जो आपका पहचान पत्र है उस पर जो नंबर है वही इपिक नंबर बोला जाता है। तो जो आपका पहचान पत्र है वो नंबर आपको नीचे डालना है। पहले ही वाले ऑप्शन पे क्लिक रहने देना है, वो नंबर आपको यहाँ पर डालना है। यहाँ से आपको अपना स्टेट सेलेक्ट करना है, आप जिस भी स्टेट के रहने वाले हैं स्टेट सेलेक्ट कर लीजिएगा। इपिक नंबर डालने के बाद अपना स्टेट सेलेक्ट करने के बाद आपको सर्च पर क्लिक करना है। कुछ लोगों के दिमाग में ये सवाल आ गया होगा, यहाँ से तो पहचान पत्र डाउनलोड करते हैं तो यहाँ से लिंक mobile number कैसे पता चलेगा? तो देखिए यहीं से आपका जो है लिंक mobile number पता चल जाएगा। मैं आपको दिखा देता हूँ। बस जो मैंने बताया है वही आपको काम करना है। अपना ईपिक नंबर यानी पहचान पत्र नंबर यहाँ पर डालना है, अपना स्टेट सेलेक्ट करना है और सर्च पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सर्च पे क्लिक करेंगे तो नीचे की साइड में आपकी डिटेल दिखाई देंगी, सारी की सारी आपके नाम सहित सारी डिटेल होंगी। और देखिए यहाँ पर आपको एक मैसेज मिल जाएगा, your mobile number is not registered, यानी कि ये जो मैंने पहचान पत्र वोटर कार्ड नंबर डाला है, इस वोटर कार्ड नंबर के साथ कोई भी mobile number रजिस्टर्ड नहीं है, कोई भी mobile number लिंक नहीं है। अगर आपके भी वोटर कार्ड के साथ mobile number रजिस्टर्ड नहीं होगा तो सेम ऐसा ही मैसेज आएगा। लेकिन अगर आपके जो है पहचान पत्र यानी वोटर कार्ड के साथ कोई भी mobile number लिंक होगा तो कुछ इस तरीके से मैसेज आएगा, जैसा कि आप देख सकते हो नीचे की साइड में आपको जो है mobile number के लास्ट के जो चार अंक हैं वो दिखाई देंगे। तो अगर आपके वोटर कार्ड के साथ कोई mobile number लिंक होगा तो लास्ट के चार अंक आप मिला सकते हो और ये पता लगा सकते हो कि कौन सा mobile number लिंक है। लेकिन अगर जो है आपके वोटर कार्ड के साथ mobile number लिंक नहीं होगा तो ऐसा ही मैसेज आएगा, your mobile number is not registered, यानी आपके पहचान पत्र के साथ mobile number लिंक नहीं है, रजिस्टर नहीं है। रजिस्टर कैसे करना है इसकी जानकारी हम लोग अगली वीडियो में सीखेंगे। सो दोस्तों उम्मीद करूंगा ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा और आप अच्छे तरीके से सीख गए होंगे कि कैसे पता करना है कि पहचान पत्र में कौन सा mobile number लिंक है, लिंक है कि नहीं है, ये आप अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। अगर आपको ये विडियो पसंद आया है, हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी है तो इस वीडियो को आप एक लाइक ज़रूर करिए, साथ में Facebook पर, व्हाट्सएप पर इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। चैनल पे अगर नए हो तो भाई SUBSCRIBE कर लो, हमारी नई नई वीडियोस आपको सबसे पहले मिलती रहेंगी। अगर आपके मन में कोई सवाल है तो आप हमें नीचे comment करके पूछ सकते हैं। मिलेंगे फिर एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।